नाबालिग लड़के को लेकर फरार हुई युवती जबरन बनाती थी शारीरिक संबंध। जेएनएन यमुनानगर 21 साल की युवती 17 साल के किशोर के साथ घर से चली गई। युवती के परिवार वालों ने किशोर के खिलाफ अपहरण का केस दर्ज करा दिया। कुछ दिन बाद दोनों मिल गए, लेकिन युवती इस बात पर अड़ी रही कि किशोर के साथ ही रहेगी। वहीं लड़के ने युवती पर यौन प्रताड़ना का आरोप लगाया है। जानकारी के मुताबिक पटना थाना जटलाना के एक गांव की है। लड़का और युवती कई दिनों से घर से गायब थे। इसके बाद युवती के परिजनों ने लड़के के खिलाफ केस दर्ज कराया था, लेकिन जब दोनों लौटे तो कहानी कुछ अलग ही सामने आई। लड़के ने अपने परिजनों को बताया कि युवती ही उसे अपने साथ जबरन ले गई थी और उसके साथ शारीरिक संबंध बनाती थी। इसके बाद किशोर के परिवार वालों ने भी युवती के खिलाफ पुलिस अधीक्षक को शिकायत दे दी। थाना प्रभारी हरदीपेंद्र का कहना है कि मंगलवार को ही शिकायत आई है। जांच के बाद युवती पर केस दर्ज किया जाएगा। लड़के पर पहले से ही युवती के अपहरण का केस दर्ज है। उधर लड़के के परिवार वालों का कहना है कि जब लड़के ने उन्हें आप बीती बताई तो उन्होंने पुलिस अधीक्षक को शिकायत दी। पुलिस अधीक्षक ने जांच के लिए चाइल्ड प्रोटेक्शन टीम को भेजा। टीम के सदस्यों के अनुसार कानून सभी के लिए बराबर होता है। लड़का नाबालिग है और लड़की बालिग। टीम की रिपोर्ट पर पुलिस अधीक्षक ने शिकायत कार्रवाई के लिए थाने भेज दी। लड़के के परिवार वाले युवती पर आरोप लगा रहे हैं कि वह धमकी दे रही है, कह रही है कि यदि लड़के को उसके साथ नहीं भेजा तो वह उसके खिलाफ दुष्कर्म का केस दर्ज करा देगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।